बच्चो बच्चो कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूँ बच्चो आप सभी बहुत अच्छे होंगे चलिए बच्चो आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विश्य हिंदी की वर्खीट कक्षा है 3, सपता है 9 बच्चो आज का उपविश्य है सूरज और चांद उपपर क्यों गए तो देखे बच्चो ये पार्ट आप सभी ने आपकी पार्थे पुस्तक से पढ़ाई होगा तो इसकी कहानी आप सभी को पता होगी बच्चो अगर आपने नहीं पढ़ा है तो जरूर आप इस पार्ट को पढ़िए तो चलिए बच्चो इसको सॉल्व करते हैं हम तो बच्चो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूंगी की बच्चो सभी जल्दी सी जाकर के लाल बटन दबा करके आप सभी मेरे चैनल जारेडा उनलैन क्लासिस को जरूर सस्क्राइब कीजे, लाल बटन दबा करके, ठीक है बच्चो, तो देखी बच्चो, पहला देता है बच्चो बादल और पक्षी ये सभी हमें दिखाई देते हैं अगला प्रेशन है बच्चो प्रेशन नमबर दो एक वाक्य में उत्तर दीजे सूरज कब दिखता है बच्चो सूरज हमें कब दिखता है तो सूरज हमें दिन में दिखाई देता है ठीके जब सूरज न रात में दिखाए देता है जब चांद निकलता है तो अंधेरा च्छा जाता है पूरा चांद कब दिखता है बच्चो पूरा चांद कब दिखाई देता है तो बच्चो पूर्णीमा की रात को पूरा चांद दिखाई देता है ठीके तो यहां हम लिखेंगे पूर्णीमा चांद कब नहीं दिखता है तो बच्चो चांद किस दिन चांद हमें नहीं दिखाई देता है तो अमावस्या को चांद नहीं दिखाई देता है ठीक है यहां लिखेंगे अमावस्या अगला प्रेशन देखते हैं बच्चों अगला प्रेशन क्या है निम्द पंक्तियों को कहानी के आधार पर पूरा कीजे मेरे बहुत सारे दोस्त हैं मैं एक बहुत बड़ा नया खालिस्तान बनाऊंगा घर बनाऊंगा देखते ही देखते खालिस्तान सर तक पहुँच गया तो यहां आएगा पानी सर तक पहुँच गया पानी खाली स्थान पर आप पहुँचा तो पानी छट पर आप पहुँचा वे भाग कर खाली स्थान पहुँचे वे भाग कर आस्मान पर पहुँचे ठीके बच्चों तो यहां हमने सभी शब्दों से इनकी पूर्टी करी है अब बच्चों प्रेशन चार है चांद और सूरज का चित्र बना कर रंग भरे तो देखिए बच्चो चांद आप सभी को पता है इस तरह से हमारा चांद होता है ठीके और सूरज हमारा इस तरह से होता है इस तरह से बच्चो आप सभी को बनाना है और इसमें रंग भरना है अगला है बच्चो प्रशन पाँच पानी से हम क्या क्या काम करते हैं चार वाक्तियों में लिखें तो देखे बच्चो पानी हमारे अनेक प्रकार से काम आता है तो यहां हम लिखेंगे पीने के पीने के काम आता है ठीके दूसरा खाना बनाने के काम आता है खाना बनाने के काम आता है तीसरा है खेतों की सिचाई के लिए काम आता है और जानवरों को पिलाने के काम आता है इस तरह से बच्चों आप चार वाक्य कोई भी लिख सकते हैं जिसमें हमारे पानी काम आता है अगला है प्रशन छे पानी में रहने वाले चार जीवों के नाम लिखिए अब बच्चों देखे पानी में बहुत सारे हमारे जीव रहते हैं तो किनी चार जीवों के यहां नाम लिखेंगे हम ठीके तो पहला है हमारा मच्छी कच्छुआ डॉल्फिन और समुद्री घोडा तो बच्चों पानी में हमारे बहुत सारे जीव जन्तु रहते हैं ठीके जीव रहते हैं तो आपको बच्चों किनी चार जीवों के यहां नाम लिखने हैं जैसे मैंने यहां पे लिखा मच्छी, डॉल्फिन, कच्छुआ, समुद्री, घोडा आप इनके लावा जो आपको पता है उनके भी नाम यहां पे लिख सकते हो ठीके बच्चों सभी को आया अच्छे से समझ में तो चलिए बच्चों आगे हम बढ़ते हैं प्रती दिन बच्चों आप सभी को सुलेक लिखनी हैं और सभी को पाठे पुस्तक पढ़ना है और नए शब्दों का अभ्यास करना है संसका शाला छोटी छोटी पर बड़ी बाते 26 जुलाई कारगिल विजय दिवस 26 जुलाई को मनाया जाता है और इसका नाम ओपरेशन विजय की सफलता के नाम पर रखा गया है तो बच्चों देखिए आप सभी को पता होना चाहिए जो हमारा कारगिल दिवस है वो 26 जुलाई को मनाया जाता है ठीक है कारगिल युद 26 जुलाई को समाप्त हुआ था तो देखिए बच्चों आप सभी को पता होना चाहिए कि हमारा जो कारगिल दिवस है वो 26 जुलाई को मनाया जाता है ठीक है जीवन लंबा होने के वज़ाए महान होना चाहिए बच्चों जो हमारे डॉक्टर भीमराव अमबेड कर जी थे उन्होंने हमें बोला था उनका कहा हुआ वाक्य है कि जीवन लंबा होने की वज़ाए अगर महान हो तो अच्छा है तो बच्चों हमें कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि हमें इतने समय तक जीना है हमें इतने लंबी जिन्दिगी जीनी है हमेशा बच्चों ये सोचो कि हमें जितना भी जीना है महान इंसान बनके महान पुरुष बनकर जीना है इसलिए हमेशा कुछ महान कार्य करने की सोचनी चाहिए खाना पीना घर में बना मा की पसंद का खाना वे उनकी पसंद का पेपदार्थ पीना गतिवीदी काम वाले शब्दों का चार्ट बनाईए जैसे खाना पीना खेलना कूदना तैरना आदी तो बच्चो देखिए आप सभी को एक काम वाले शब्दों का चार्ट बनाईए जैसे क्या होते हैं काम वाले शब्द जैसे आपने कोई भी कारे किया जैसे खाना, पीना, उठना, बैठना, सोना, कूदना, तैरना तो बचो ये सभी कामवाले शब्दे इन सभी का आपको एकर चार्ट बनाना है खेल भाई भेन के साथ सांप सिड्य का खेल आप सभी को खेलना है दैनिक दिन्चरिय अपने मातपितह का अभिवादन करके अपने दिन की शुरूआद करे अपने दातों का दिन में दो बार ब्रश करें, प्रतिदिन इस्नान करें, खूब पाने पीए और संतुलित आहार लें, अपने चैरे को छूने से बचें, और अपने हातों को बार-बार धुएं अपना ग्रैकारे समय पर पूरा करें तो बचो ये देनिक दिन चरे आप सभी को डेली बताई जा रही है तो आप सभी इसे जरूर अपनाए अगला है भारत की स्वतंतरता के पिछेतरवे वर्ष के अफसर पर की जाने वाली गतिवीदी तो देखे बचो आप सभी को स्वतंतरता दिवस जो की 15 अगस्त को हम हर साल मनाते हैं तो बचो इसके उपलक्ष में आप सभी को एक गतिवीदी दी गई है जो आप सभी को करनी है अपनी मा की मदद से एक तिरंगा सेंडविच बनाईए तथा उसकी फोटो अपने अध्यापक को भेजिए तो देखे बचो आप सभी को एक तिरंगा सेंडविच बनाना है बचो आप सभी को पता है यहां तिरंगा किसे बोला गया है तो बच्चो देखिए हमारे भारत का जो जंडा है उसे हम तिरंगा बोलते हैं अब हमारे भारत का जो जंडा है उसे हम तिरंगा क्यों बोलते हैं क्योंकि बच्चो ये तीन रंगों से बना है अब इसमें तीन रंग कौन कौन से होते हैं तो देखिए बच्चो पहला रंग होता है हमारा केसरी दूसरा होता है हमारा सफेद और तीसरा होता है हमारा हरा तो ये तीन रंगों से बनके हमारा तिरंगा बना है इसलिए हम इसे तिरंगा जंडा बोलते हैं तो आप सभी को बच्चो एक तिरंगा रंग की सेंड़िच उमीद करती हूँ आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा बच्चो अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें जादा से जादा बच्चो वीडियो को शेयर करें साथ ये साथ नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट जरूर करके बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा और बच्चो चैनल आप सभी जरूर सस्क्राइब कीजिए मेरा चैनल है जारेडा उन्लाइन क्लास तो अभी जाइए और सभी मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए चैनल सस्क्राइब करना ना भूलिए आप सभी का बच्चो बहुत बहुत धन्यवाद मेरे वीडियो को देखने के लिए इसी तरह आप सभी मेरे साथ मेरे चैनल पर बने रहें